नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका बिहार समाचार में तो चलिए बिहार की दस प्रमुक बड़ी ख़बरों के बारे में जानते हैं तो ख़बरों की और रुख करने से पहले आपसे अनुरोध है कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं ये हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और अगर आपके मान में कोई सवाल है तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर पूचा और विडियो अगर अच्छी लगे तो एक लाइक अवस्थ करें नितीश सातवी बार बने बिहार के सीएम सपद लेने वाले पंदरा में से सात मंतरी पिछड़े वर्ग से भाजपा के कोटे से दो डिप्टी सीएम समेत सात मंतरी नितीज कुमार साथवी बार बिहार के मुख मंत्री बन गए उनके साथ 14 निताओं ने मंत्री पद की सपद ली इनमें जदयू से 5 भाजपा से 7 और हम वियाईपी से 1 एक एक निता को मंत्री बनाया गया मंत्री मंदल में सभी समुदायों को साधने की कोशिस की गई नितीज समेत 15 विधायों में स्वर्ण समुदाय से 5 पिछडा वर्गिस से 7 और दलित समुदाय से 3 निताओं को मंत्री बनाया गया नितीज कुमार के सपत लेने के बाद दूसरे नंबर पर तारकिसोर प्रसाद और तिसरे नंबर पर रेनू देवे ने सपत ली। नितीज कुमार के सपत लेने के सपत लेने के सपत ली। नितीज कुमार की कैबिनेट में बीजेपी की तरब से केवल एक डीप्री सियम हुआ करते थे। सुसील मोदी की छुट्टी करने के बाद बीजेपी नेता तारकिसोर प्रसाद और रेनू देवे को जिम्मेदारी सौपी है। तारकिसोर प्रसाद कटिहार विधानसभा सीट से चुनाव जितकर सदन पहुँचे हैं वहीं चौथी बार विधानसभा के लिए निर्वाचित हुए हैं। जबकि रेनू देवी भी चौथी बार जीतकर सदन पहुचे रेनू देवी बेतिया से विधानसभा सीट से चुनाव जितकर आती हैं। पद की सपत ले लिए नितीज साथवी बार विधार के मुख्यमंत्री बन गया हैं। राजपाल फागु चोहान ने उन्हें पद एवंगोपनियता की सपत दिलाई है। राजपाल के राजेंद्र मंडपम माहौल में आयोजित समारो में नितीज कुमार ने पद एवंगोपनियता की सपत ली है। सपत ग्रहन के बाद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने उन्हें बधाई दी है। प्यम मोदी ने ट्वीट कर कहा नितीज कुमार जी को बिहार के मुखमंत्री पद की सपत लेने पर बधाई। मैं उन सभी को भी बधाई देता हूँ जिन्होंने बिहार सरकार में मंत्री पद की सपत ली एंड ये परिवार बिहार की प्रगती के लिए मिलकर काम करेगा। मैं बिहार के कल्यान के लिए केंद्री की और से हर संभव सायता का स्वासन देता हूँ। नितीस के सपत लेते ही प्रसांद किसोर ने तोड़ी चुप्पी बोले बीजेपी के मनोनित सीम नितीस ठके हुए हैं। मिलकर मंतरी के तोर पर सपत लेने के लिए नितीस जी को बढ़ाई। प्रसांद किसोर ने बिहार चुनाव के दौरान पूरी तरह चुप्पी साधे रखे थी। उन्होंने अपना आखरी ट्वीट 20 जुलाई को किया था कोरोना महामारी के बीच वह लगातार सवाल उठाते रहे। लेकिन बिहार के चुनावी माहल में उन्होंने कभी कोई बयान नहीं दिया। अब नितीज सरकार के गठन के बाद प्रसांद किसोर ने कहा है कि सीम के रूप में एक ठके हुए कमजोर नेता के साथ बिहार किस गती से आगे बढ़ेगा यहाँ देखने वाली बात होगी। तेजस्वी ने बधाई देते हुए नितीज कुमार पर साधा निसाना बोले उम्मीद है कि सरकार अपना वादा निभायेगी। और कहा आदर्निय स्री नितीज कुमार जी को मुख मंतरी मानोनित होने पर सुबकामना आसा करता हूँ कि कुर्सी की महतोकंचा की बजाए वो बिहार की जनकंचा एवंग एंडे के 19 लाख नौकरी रोजगार एवंग पढ़ाई, दवाई, कमाई, सिचाई, सुनवाई जैस जीत के बाद NDA की नही सरकार के गठन के कवाद के बीच इस बार नितीज सरकार में पिछली सरकार के 13 मंतरी नहीं होंगे सबसे पहले पिछली सरकार में उपमुक मंतरी रहे सुसील मोदी इस बार बिहार सरकार में सामिल नहीं होंगे वहीं दो कपिल देव कामत और विनोध कुमार सिंग दिवंगत हो चुके हैं जबकि सेश दस चुनाव हार गया हैं इनमें जदयू के आठ भाजपा के दो मंतरी सामिल हैं भाजपा के सुरेश सर्मा, ब्रजकिसोर बिंद, वहीं जदयू के कृष्ण नंदन, प्रसाद वर्मा, जैकुमार सिंग, सैलेस कुमार, लश्चमिस्वर राय, संतोस निराला, खुर्षिद उर्फ, फिरोज अहमद, रमेश, रिसीदेव, रामसंकर, सिंग, हार गये हैं, सुत्रो के अनुसार विहार विधान सभा के अध्यक्ष को लेकर दोनों दलों में जीच फस गई है, संख्या बलके हिसाब से भाजपा ने इस पद के लिए दावा कर दिया है, जबकि जदयू पिछली सरकार की तरह इस पिछपद को अपने पास रखना चाहती है, उसका तर्क यहाँ भी है कि विधान परिशत के कारीकारी सभापती भाजपा के ही है, जबकि उस हाउस में जदयू के भाजपा से अधिक सदश्च हैं, कोरोना के बाद अब पटना में डेंगू का कहर, रामक्रिश्न नगर महलने में सबसे अधिक मरीज, कोरोना के बाद अब डेंगू पटनावासियों को सता रहा है, राज में अब तक डेंगू के 275 मामले आये हैं, जिसमें 205 केस किवल पटना के हैं, राजदानी में डेंग के कहर का सबसे बड़ा कारण सहर की गंदगी है साफ सफाई की समझ सा डेंगू को बुलावा दे रही है एक्सपर्ट का मानना है कि अभे भी नहीं चेते तो आने वाले दिनों में इस्तिति और गंभीर हो सकती है पटना में रामकृष्म नगर ऐसा महला है जहां डेंगू के म पानिगी ही नहीं है इसी कारण भी डेंगू के मामले बढ़ रहा है पटना में डेंगू का मामला सबसे तेजी से बढ़ रहा है बिहार में जितना मामला है उसमें सबसे अधिक पटना में है पटना में 205 मामले अभी तक आया है जबकि पूरे बिहार में 275 मामले आया है को कोरोना में भी ऐसा ही था, कोरोना में सबसे अधिक मामले पटना में हैं, डॉक्टरों का कहना है कि कोरोना के मामले में भी लापरवाई पटना में सामने आई और डेंगू में भी ऐसा कुछ देखने को मिल रहा है, तेजस्वी ने नहीं मानी हार, कानूनी लड़ाई लड़न और कानुन विदो से राय ले रहे हैं इसका मतलब साफ है कि तेजस्य यादव ने हार नहीं मानी हैं चुना परिणाम के बाद उन्होंने अपने पहले प्रेस कॉंफरेंस में कहा भी था कि हम हारे नहीं हैं हराये गया हैं नतीजा हमारे पक्ष में रहा और फैसला उनके ग्रहन समारों का बहिसकार करने का निन्ने लिया है पार्टी का कोई भी निता आयोजन में सामिल नहीं होगा कॉंग्रेस विधान पार्सद और प्रवक्ता प्रेमचंद्र मिस्रा नहीं कहा है कि जन्मत की हिराफेरी कर नितीज कुमार सरकार बना रहे हैं इस वज़ा से कॉ कोई सपत ग्रहन समारों में नहीं जायेगा भागपा माले की और से आयोजन में कोई सामिल नहीं होगा। ने बड़ी संख्या में वोट किया था और इसलिए पोस्ट वैलेट के वोट बड़ी संख्या में रद कर दिये गए तेजस्वी ने यहां तक की कहा कि पोस्ट वैलेट की गिंती सही से हो जाये तो उनकी सरकार बन जाएगी। आने का फैसला ले लिया है। पाटी ने नंद की सोर को मंत्री नहीं बनाया है। अब बात करता है सबसे अंतिम कवर की च्छतिसगर के स्रीयम ने कहा बंगाल चुनाओ तक ही टीक पायागी बिहार सरकार नितीस को सुब काम नाएं। विहार में विधान सभा चुनाओ के बाद मुख मंत्री नितीस कुमार की सत्ता में वापसी हो गई है। कि नहीं सरकार सिर्फ बंगाल चुनाओ तक ही टीक पायेगी। भुपेश बागेल विहार चुनाओ में कॉंग्रेस के स्टार प्रचारक रहे हैं। केंद्रिया नित्युत ने उन्हेने विधायक दल का निता चुनने की जिम्मेदारी सौफी थी। कि मुखमंत्री भुपेश बागेल विहार कॉंग्रेस विधायक दल चुनाओ की रिपोर्ट लेकर ही दिल्ली गए हैं। आज वे कॉंग्रेस महासची प्रियांका गांधे से मुलाकात करेंगे इसके बाद वे अहमद पटेल से भी मुलाकात करने वाले हैं। तो इसी तरह बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बने रहे हमारे साथ धन्यवाद।